ये देखिए, मैंने यहाँ पर सोलह फंदे लिए हैं, बारह फंदे इसके छः के मल्टीपल से लिए हैं, दो बार छः छः फंदे लिए हैं तो बारह फंदे प्लस चार फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं, दो फंदे साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए चौदह फंदे, दो फंदे स्टिच के लिए तो सोलह फंदे। बेस देने के लिए दो उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो आपने जब भी अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को डालना है तो आप छः छः के मल्टीपल से फंदे लेंगे प्लस चार फंदे एक्स्ट्रा रखेंगे तो आपका ये डिज़ाइन अच्छे सेट हो जाएगा। तो चलिए बनाते हैं पहली रो सीधी साइड। एज स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा बैक लूप से आगे लेकर आएंगे और पहला फंदा फ्रंट लूप से पीछे लेकर जाएंगे। अब एक फंदा सीधा बुनेंगे और एक फंदा स्लिप करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे राइट टू लेफ्ट इसके, फिर एक फंदा सीधा बुना, एक स्लिप किया, चार फंदे सीधे। ये छः फंदों का pattern है, दो, चार, छः। फिर से इस pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए फिर से दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा बैक लूप से आगे लाएंगे और पहला फंदा फ्रंट लूप से पीछे लेकर जाएंगे। अब एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक स्लिप करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। यहाँ से यहाँ तक हमारे दो pattern कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में तीन फंदे बचेंगे तो दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा बैक लूप से आगे लाएंगे और पहला फंदा फ्रंट लूप से पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा सीधा, एक स्लिप करेंगे, ऐसे सीधा बुन लेंगे। पहली रॉ कंप्लीट हो गई है। दूसरी रो रॉन्ग साइड सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे, तो हर बार इसकी रॉन्ग साइड उल्टे फंदों के साथ ही बुनेंगे। तीसरी रो है सीधी साइड है, एज स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा बैक लूप से आगे लाएंगे और पहला फंदा फ्रंट लूप से पीछे लेकर जाएंगे। अब एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक स्लिप करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इसके, एक सीधा बुना, एक स्लिप किया, तीन फंदे सीधे। फिर से pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए फिर से एक फंदा सीधा, दो फंदे इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से दूसरा फंदा आगे लाएंगे, फ्रंट लूप से पहला फंदा पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा सीधा, एक स्लिप करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, ऐसे सीधा बुन लेंगे। तीसरी रो कंप्लीट हो गई है। चौथी रो रॉन्ग साइड सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे।
पांचवी रो सीधी साइड एस स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्रेस करेंगे, दूसरा फंदा बैक लूप से आगे लाएंगे और पहला फंदा फ्रंट लूप से पीछे लेकर जाएंगे। अब एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे सीधे बुने, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इसके, एक सीधा बुना, एक स्लिप किया, दो फंदे सीधे। फिर से pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे तो देखिए फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे इस तरफ को ट्रेस करेंगे, दूसरा फंदा बैक लूप से आगे लाएंगे, पहला फंदा फ्रंट लूप से पीछे लेकर जाएंगे। अब एक फंदा सीधा, एक स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो। लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, ऐसे सीधा बुन लेंगे। पांचवी रो कंप्लीट हो गई है। छठी रो रॉन्ग साइड, सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे। सातवीं रो सीधी साइड, एस स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्रेस करेंगे, दूसरा फंदा बैक लूप से आगे लाएंगे, पहला फंदा फ्रंट लूप से पीछे लेकर जाएंगे। अब एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने तीन फंदे सीधे बुने, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इसके, एक सीधा बुना, एक स्लिप किया, एक फंदा सीधा। फिर से इस pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे तो देखिए फिर से तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, दो फंदे इस तरफ को ट्रेस करेंगे, दूसरा फंदा बैक लूप से आगे लाएंगे और पहला फंदा फ्रंट लूप से पीछे लेकर जाएंगे। अब एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, एक, दो, ऐसे सीधा बुन लेंगे। तो देखिए सातवीं रो कंप्लीट हो गई है। आठवीं रो रॉन्ग साइड, सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे।
नौवीं रो सीधी साइड एस स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा बैक लूप से आगे लाएंगे, पहला फंदा फ्रंट लूप से पीछे लेकर जाएंगे। अब एक फंदा सीधा, एक स्लिप करेंगे। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने चार फंदे सीधे बुने, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इसके, एक सीधा बुना, एक स्लिप किया। फिर से pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे तो देखिए फिर से चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा आगे लाएंगे और पहला फंदा फ्रंट लूप से पीछे लेकर जाएंगे। अब एक फंदा सीधा, एक स्लिप करेंगे। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, एक, दो, ऐसे सीधा बुनेंगे। नौवीं रो कंप्लीट हो गई है। दसवीं रो रॉन्ग साइड सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे। ग्यारहवीं रो सीधी साइड एस स्लिप करेंगे, स्टार्टिंग में एक फंदा सीधा बुनेंगे। रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा बैक लूप से आगे लाएंगे और पहला फंदा पीछे लेकर जाएंगे। अब एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक स्लिप करेंगे। आगे के दो फंदे छोड़कर यहाँ तक हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने चार फंदे सीधे बुने, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इसके, एक सीधा बुना, एक स्लिप किया। फिर से pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा बैक लूप से आगे लाएंगे और पहला फंदा पीछे लेकर जाएंगे। अब एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक स्लिप करेंगे। लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा सीधा, ऐसे सीधा बुन लेंगे। तो देखिए ग्यारह रो कंप्लीट हो गई है। बारह रो रॉन्ग साइड सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे।
तो देखिए बारह रो कंप्लीट हो गई हैं और हमारा pattern भी कंप्लीट हो गया है। आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार बार हम इसकी वन टू ट्वेल्व रो रिपीट करते जाएंगे और ये pattern बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, जेंट्स हाफ स्वेटर, फुल स्वेटर में, बच्चों के स्वेटर में, कैप में, मफलर में, baby blanket में अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारे पैटर्न्स अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो फिर से मिलते हैं ऐसे ही और नए नए से pattern लेकर। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।